श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के लिए टीम इंडिया का ऐलान हो गया है। रोहित शर्मा, विराट कोहली जैसे सीनियर खिलाड़ियों को आराम दिया गया है या फिर उनकी छुट्टी कर दी गई है, जो भी आप समझ सकते हैं। स्टार्स खिलाड़ियों की गैर मौजूदगी में हार्दिक पांड्या की अगुवाई में टीम श्रीलंका के खिलाफ मैदान पर उतरेगी। शिवम मावी, Mukesh कुमार वो नाम है जो डेब्यू करने की तैयारी कर रहे हैं। तेज गेंदबाज Mukesh कुमार की किस्मत एक हफ्ते में ही बदल गई है। पहले उन्हें आईपीएल 2023 के मिनी ऑक्शन में दिल्ली कैपिटल्स ने साढ़े पांच करोड़ रुपए की भारी कीमत देकर खरीदा, वहीं अब उन्हें भारतीय टीम में भी मौका मिल गया है। दरअसल श्रीलंका के खिलाफ अगले महीने खेले जाने वाली घरेलू टी ट्वेंटी सीरीज के लिए Mukesh कुमार को टीम इंडिया का हिस्सा बनाया गया है। टी ट्वेंटी टीम में उनका नाम शामिल किया गया है। इस सीरीज की शुरुआत 3 जनवरी से होगी। 3, 5 और 7 जनवरी को 3 मैचेस खेले जाएंगे। 3 टी ट्वेंटी मैच की ये सीरीज है। गोपालगंज बिहार से ताल्लुक रखने वाले 29 वर्षीय Mukesh बंगाल की तरफ से फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलते हैं। उन्हें 2015 में अपना फर्स्ट क्लास डेब्यू करने का मौका मिला था। Mukesh अब तक कुल 33 फर्स्ट क्लास मैच खेल चुके हैं, जिसमें उन्होंने गेंदबाजी करते हुए 21.49 की औसत से 123 विकेट निकाले हैं। इसके अलावा उन्होंने लिस्ट ए, मतलब कि जो छोटा फॉर्मेट होता है, लिस्ट ए के 24 मैच खेले हैं, जहां पर गेंदबाजी करते हुए उन्हें, उन्होंने सैंतीस दशमलव चार छह की औसत से 26 विकेट अभी तक झटके हैं। 23 टी ट्वेंटी मैचेस में उन्होंने तेईस दशमलव छह आठ की औसत से 25 विकेट चटकाए हैं। इसमें उनका इकॉनमी जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा था, 7 से ऊपर की इकॉनमी थी, मगर विकेट निकालने की काबिलियत जो है इस गेंदबाज के अंदर है। काफ़ी मेहनती हैं Mukesh कुमार। गोपालगंज के, अ, एक गांव के रहने वाले Mukesh कुमार एक साधारण परिवार से आते हैं। पिता उनका नाम था काशीनाथ सिंह, कोलकाता में ऑटो चलाते थे, तो माता गृहिणी थी। Mukesh के सिलेक्शन के पीछे का कारण है वो तेज गेंदबाज हैं और इसलिए उन पर भरोसा जताया गया है। शुरू से ही Mukesh क्रिकेट खेलने में काफी अच्छे थे, लेकिन बिहार की कोई टीम रणजी का हिस्सा नहीं होने के कारण उनके लिए आगे की राह चुनना काफी कठिन हो गया था, क्योंकि बिहार में पॉलिटिक्स थी, बिहार की जो ऑर्गेनाइजेशन थी, क्रिकेट एसोसिएशन थी, उसको बीसीसीआई रिकॉग्नाइज नहीं करता था। इसलिए ईशान किशन भी झारखंड गए थे, वैसे ही वो वहां से कोलकाता चले गए क्योंकि उनके पिताजी वहां पर टैक्सी चलाते थे। Mukesh के पिता कोलकाता में रहकर टैक्सी चलाते थे, तो Mukesh ने वहां जाने का रिस्क लिया। कड़ी मेहनत करके उन्होंने बंगाल की टीम में अपनी जगह बनाई और घरेलू क्रिकेट खेलने लगे। इसके बाद Mukesh को इंडिया ए की टीम में जगह मिली और इस साल तो वो भारतीय टीम में भी शामिल किए गए थे। हालांकि प्लेइंग 11 में खेलने का मौका उन्हें नहीं मिला था बांग्लादेश दौरे पर। हाल ही में इंडिया ए की टीम बांग्लादेश दौरे पर गई थी। इस इंडिया ए की टीम में Mukesh कुमार भी शामिल थे। इस सीरीज के पहले मैच में उन्होंने 3 विकेट अपने नाम किए थे, वहीं दूसरे मैच में उन्होंने 6 विकेट झटके थे।
उन्हें ये विकेट पहली पारी में ही हासिल हो गए थे। इस दौरान उन्होंने 15.5 ओवर में महज 2.52 की इकोनॉमी से 40 रन देकर दो मेड इन ओवर डालकर ये विकेट अपने नाम किए थे। तो Mukesh कुमार का परफॉर्मेंस जो था इंडिया ए के लिए काफ़ी अच्छा था और बहुत अच्छी परफॉर्मेंस उनकी डोमेस्टिक में हुई है। उनको आईपीएल में अच्छा खासा पैकेज मिल गया है और अब अच्छी बात यह है, जिसे सोने पे सुहागा कहते हैं, कि टी ट्वेंटी टीम में भी उनकी जगह बन गई है और ऐसी वैसी जगह नहीं बनी, बैकअप के तौर पर नहीं बनी, ये वैसी जगह है जहां पर उन्हें प्लेइंग 11 में खेलने का भी मौका मिल सकता है।